Electrical Easy में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूँ DC differential compound motor के बारे में। तो देखिए, DC differential compound motor का संरचना कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर की तरह ही होता है। बस यहाँ देखने को क्या है कि यहाँ पे जो सीरीज फील्ड फ्लक्स जो है शंट फील्ड फ्लक्स का विरोध करती है। इसके कारण जो फ्लक्स की मात्रा है, टोटल फ्लक्स की मात्रा है, वो लोड बढ़ने पर पहले की अपेक्षा घटती जाती है। तो इस प्रकार से आपका इसका कंस्ट्रक्शन होता है और इस तरह से ये दोनों फ्लक्स आपस में काम करते हैं, लेकिन एक दूसरे के विरोध में। ठीक है, आगे देखते हैं। पहला गति लोड धारा विलक्षण। तो इसमें देखते हैं क्या कि जैसे कि हम लोग रिलेशन जानते हैं कि स्पीड जो होता है फ्लक्स के, फील्ड फ्लक्स के व्युत्क्रमानुपाती ही होता है। तो यहाँ पे देखिए, जैसे जैसे लोड बढ़ रहा है, जैसे जैसे लोड बढ़ रहा है तो क्या हो रहा है, सीरीज, सीरीज फील्ड फ्लक्स में जो फ्लक्स की मात्रा है वो बढ़ती जा रही है और जिसके कारण वो फील्ड फ्लक्स की मात्रा को कमज़ोर करती जा रही है। और हम जानते हैं कि इस रिलेशन के अनुसार जब फ्लक्स, टोटल फ्लक्स जब घटेगा, डाउन होगा, तो स्पीड हमारा बढ़ता जाएगा। इस कारण से जैसे जैसे लोड करंट बढ़ रहा है तैसे जैसे स्पीड जो है कम से अधिक की ओर भाग रहा है, कम से अधिक की ओर बढ़ रहा है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका गति लोड धारा विलक्षण differential compound motor का होता है। ये रिलेशन में जानिएगा हमेशा कि series field flux directly proportional होता है आर्मेचर करंट के या लोड धारा का ये। तो ये इस प्रकार से काम करता है। बाकी ये तो सीरीज का है और ये शंट का है, कंपेयर करते हुए दर्शाया गया। फिर देखते हैं टॉर्क लोड अभिलक्षण। तो टॉर्क लोड अभिलक्षण में देखते हैं क्या, जैसे कि हम जानते हैं टॉर्क जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आर्मेचर करंट और टोटल फ्लक्स के। तो अब देखिए टॉर्क जो है आर्मेचर करंट तो अपना वेरी कर रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे जैसे लोड बढ़ रहा है, जैसे जैसे लोड बढ़ रहा है तो आर्मेचर करंट तो बढ़ा, साथ ही साथ यहाँ पे सीरीज फील्ड फ्लक्स जो है वो बढ़ा। तो सीरीज फील्ड फ्लक्स बढ़ा तो जिसके कारण टोटल फ्लक्स जो है पहले की अपेक्षा कम हो गया। तो इस कारण से यहाँ पे आपका टॉर्क जो है जैसे जैसे टॉर्क बढ़ता है और जैसे जैसे आर्मेचर करंट बढ़ता है वैसे वैसे टॉर्क तो बढ़ता है, लेकिन यह सीधा ना जाकर वो डाउन होते जाता है। क्यों? क्योंकि जो पहले फ्लक्स की मात्रा थी उसको कमज़ोर करता जा रहा है कौन? सीरीज फील्ड फ्लक्स, इसलिए यहाँ से ये टेढ़ा हो गया है। तो इस सीरीज फील्ड फ्लक्स का ही प्रभाव है जिसने शंट फील्ड फ्लक्स को कमज़ोर कर दिया है, जिसके कारण यहाँ से ये टेढ़ा होते हुए जा रहा है। जैसे जैसे लोड हो रहा है टेढ़ा होते जा रहा है। ठीक है, तो इस कारण से होता है। फिर देखते हैं लास्ट टॉर्क गति अभिलक्षण। तो टॉर्क गति अभिलक्षण में देखते हैं क्या है। टॉर्क जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आर्मेचर करंट के या लोड धारा के, और फील्ड फ्लक्स जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आर्मेचर, आर्मेचर करंट के या लोड धारा के कह सकते हैं। तो अब हम कह सकते हैं एक सिंपल वे में कि सीरीज फील्ड फ्लक्स जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टॉर्क है। अब देखिए टॉर्क जैसे जैसे बढ़ा तो आपका सीरीज फील्ड फ्लक्स बढ़ेगा, और सीरीज फील्ड फ्लक्स बढ़ेगा तो स्पीड हमारा, जो कि मैंने बताया था आपको कि N inversely proportional to phi होता है टोटल फ्लक्स, फील्ड फ्लक्स। अब ये टॉर्क बढ़ा तो सीरीज फील्ड फ्लक्स बढ़ा, और सीरीज फील्ड फ्लक्स बढ़ा तो वो शंट, शंट फ्लक्स को कमज़ोर करेगा, कमज़ोर करेगा, जिसके कारण आपका टोटल फ्लक्स की मात्रा कम हो जाएगी, और ये कम होगी तो स्पीड आपका बढ़ेगा। इसलिए यहाँ पे टॉर्क जैसे जैसे बढ़ रहा है स्पीड आपका बढ़ते जा रहा है, ऊपर की ओर जा रहा है। तो अधिकतर आप जितने भी मोटर में टॉर्क गति अभिलक्षण और गति लोड धारा अभिलक्षण देखिएगा, उस दोनों में आपको एक जैसा फिगर मिलेगा। यहाँ पर भी देखिए, यहाँ से ये बढ़ रहा है, यहाँ से भी आपका स्पीड बढ़ रहा है, यहाँ पर भी देखिए यहाँ से आपका स्पीड बढ़ रहा है। तो कहने का अर्थ है जब भी आपका स्पीड और लोड धारा के बीच जो रिलेशनशिप बनेगा वही रिलेशनशिप आपका टॉर्क और स्पीड के बीच बनेगा। तो इस कारण से दोनों एक समान बनते हैं। तो इस प्रकार से आपका DC कम differential compound motor में जो ये तीन कैरेक्टरिस्टिक अभिलक्षण प्राप्त होते हैं और वो किस प्रकार से काम करते हैं ये मैंने आपको बता दिया है। आपको इसमें सभी मोटरों में जो फिक्स रिलेशनशिप है उसको ध्यान रखना होगा हमेशा, तभी आप इसको अंडरस्टैंड कर पाइएगा, नहीं तो दिक्कत होगी। तो आप लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।